Hi friends, welcome to Rambha magical kitchen. आज मैं बताने जा रही हूँ कुछ kitchen का टिप्स जो कि बहुत ही यूजफुल है। आप पूरा फुल वीडियो देखिएगा, इसमें कई तरह का tips & tricks में मैं बताई हूँ, इसको कहीं भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। टिप नंबर वन, कभी-कभी केला लाते हैं तो कच्चा थोड़ा रहता है। देखिए केला ये थोड़ा कच्चा है और इसको जल्दी अगर पकाना हो, केला हो या कोई आम हो या कोई भी फल हो, अगर जल्दी पकाना हो, देखिए इस तरह से आप इस तरह से एक जो पेपर का बैग होता है उस लीजिए। ब्राउन पेपर अगर आपके पास है तो वो लीजिए, उससे जल्दी पक जाता है। अगर नहीं है तो कोई भी पेपर में आप इस तरह से लपेट करके इसको रख दीजिए। एक रात में आपको जल मतलब जल्दी ये पक जाएगा। तो आप सारे इस तरह के केला, आम हो, चीकू हो, कोई भी फल हो, उस तरह से पैक करके रख सकते हैं तो जल्दी आपका पक जाएगा। टिप नंबर टू, अक्सर नींबू को लाते हैं तो फ्रिज में रख दीजिए या बाहर रख दीजिए, वो नींबू सूख जाता है। तो उसको कैसे प्रिजर्व करके रखा जाए ताकि वो नींबू फ्रेश रहे और ये जब भी आप यूज करें तो कट करें तो उसमें से जूस निकले। तो आप देखिए इस तरह से नींबू फ्रेश है और ये जो साइड में जो नींबू है वो सूखा हुआ है। देखिए ये बाहर मैंने ऐसे ही फ्रिज में रख दिया था बिना कुछ किए हुए, तो इस तरह से देखिए ये सूखा हुआ है। तो इसको कैसे प्रिजर्व करके रखें ताकि ये फ्रेश रहे, तो इस तरह से किचन नैपकिन लेंगे और उसमें नींबू फोल्ड कर देंगे और उसको फ्रिज में रख देंगे। अब ये फ्रेश रहेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा आपका नींबू। अब अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप कैसे रखेंगे, तो आप न्यूज़पेपर लीजिए और उसको इस तरह से न्यूज़पेपर में लपेट करके यानी फोल्ड करके रख देंगे इसको, बिल्कुल ये फ्रेश रहेगा नींबू और कभी ये ख़राब नहीं होगा जल्दी। अब देखिए ये जो कटा हुआ नींबू है उसको भी अगर आप छोड़ देते हैं ऐसे तो कीड़े बाहर रखेंगे तो कीड़ा लग जाएगा, फ्रिज में रखेंगे तो भी सूख जाता है। तो आपको उसको भी इस तरह से किचन नैपकिन में लपेट करके यानी टिश्यू पेपर में लपेट करके इसको रख दीजिए, बिल्कुल फ्रेश रहेंगे और कभी भी इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास सूखा नींबू है और वो उससे जूस नहीं निकल रहा है तो उसको इस या तो आप इसको माइक्रोवेव कर दीजिए कुछ सेकंड के लिए। अगर आप माइक्रोवेव आपके पास नहीं है तो इस तरह से गर्म पानी लीजिए और गर्म पानी में इसको डिप कर दीजिए और पाँच से दस मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए और उसके बाद इसको यूज कीजिए, बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा और इससे जूस निकलेगा। तो इस तरह से इसको रख दीजिए और उसके बाद यूज कर सकते हैं। टिप नंबर थ्री, जिंजर घर लाते हैं और उसको छिलका निकालते हैं तो इसको किस तरह से छीला जाए, तो देखिए मैंने दो तीन तरीके से बताया है छीलने के लिए। देखिए इस तरह से स्पून से भी आप छील सकते हैं, देखिए इस तरह से छील सकते हैं आप। और इस जो छिलका होता है उसको आप थोड़ा सा फैन के नीचे उसको सूखने दीजिए, या अगर आपके पास धूप है इसको थोड़ा देर के लिए धूप में सूखने दीजिए और सूखने के बाद उसको चाय पत्ती में इसको आप डाल दीजिए। तो चाय का जो चाय जब भी चाय बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इस तरह से आप स्पून से भी छील सकते हैं। अगर आप स्पून से नहीं छीलना चाहते हैं तो आप इस तरह से नाइफ से भी छील सकते हैं और इसको बंद करके फ्रिज में रख दीजिए। तो आपका बिल्कुल जो है जो अदरक है बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और फ्रेश जब भी यूज करेंगे फ्रेश यूज कर सकते हैं। टिप नंबर फोर, लौकी का सब्ज़ी जब बनाते हैं तो उसको छीलने, छील करके बनाते हैं और जब छीलने लगते हैं तो कभी-कभी जो पीलर है वो काम नहीं करते, यानी ख़राब हो जाता है। और कभी-कभी होता है घर में मिल नहीं रहा, कहीं रख दिया। तो मैं दो तीन तरीके से बता रही हूँ। तो इस तरह से स्पून लेंगे और स्पून से इसको छील लेंगे। देखिए इस तरह से स्पून से भी आप छील सकते हैं। अगर आप स्पून से नहीं छीलना चाहते हैं तो आप तो आप इस तरह से गिलास लीजिए और ग्लास से भी इसको, स्टील का गिलास लीजिए और स्टील का गिलास से भी आप इस तरह से इसको छील सकते हैं। बहुत ही आराम से छिला जाएगा। देखिए बहुत ही जल्दी, पीलर से भी ज़्यादा जल्दी ये इसको छील सकते हैं। टिप नंबर फाइव, करी पत्ता अक्सर घर में जब लाते हैं तो ये सूख जाता है और ये बिल्कुल ग्रीन नहीं रहता है। इसको अगर बाहर रखते हैं तो काले भी पड़ जाते हैं। तो इसको कैसे प्रिजर्व करेंगे? तो इस तरह से इसको धो करके सुखा लिया है मैंने। अब एक डब्बा लेंगे और उसमें टिश्यू पेपर डाल देंगे। अगर टिश्यू पेपर नहीं है तो आप न्यूज़पेपर भी डाल सकते हैं। अगर न्यूज़पेपर नहीं डालना चाहते हैं तो आप कपड़े का भी नैपकिन डाल सक, कपड़ा डाल सकते हैं उसके नीचे। और आप इस तरह से करी पत्ता डाल दीजिए, या तो आप करी पत्ते के लीप यानी उसके पत्ते को भी केवल डाल सकते हैं या तो उसके स्टेम के साथ भी डाल सकते हैं। देखिए इस तरह से सारे पत्ते डाल देंगे और कभी भी आप निकालेंगे पंद्रह से बीस दिन तक तो ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल तरोताज़ा रहेगा। जब भी आप निकालेंगे बिल्कुल ग्रीन और लगेगा कि इसे अभी लाए हैं, बिल्कुल फ्रेश रहेगा ये। तो इस तरह से ऊपर से टिश्यू पेपर से कवर कर दीजिए और इसका ढक्कन लगा दीजिए और ढक्कन लगा कर आप फ्रिज में रख दीजिए। पंद्रह से बीस दिन तक यूज कर सकते हैं, कभी भी ये ख़राब नहीं होगा। जब भी आप बीच बीच में निकाल करके देख सकते हैं कि काले पड़ गए या पानी है, तब इसको पोंछ लीजिए और उसके ऊपर टिश्यू पेपर फिर से लगा करके रख दीजिए। अब देखिए मैं बता रही हूँ कि अगर टिश्यू पेपर नहीं है तो आप पेपर में कैसे रखेंगे। जिनके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो टिश्यू पेपर कहाँ से लाएंगे, तो आप न्यूज़ पेपर भी ले सकते हैं। इस तरह से फोल्ड करके आप डब्बे में लगा दीजिए। देखिए इस तरह से, और उस करी पत्ते को डाल देंगे, सारे करी पत्ते को, और उसके ऊपर न्यूज़पेपर को डाल देंगे। देखिए इस तरह से मैं रख रही हूँ और इसको बंद करके इसका निशान लगा दे रही हूँ ताकि उसका गोल शेप में इसको फोल्ड करें। देखिए इस तरह से आप किसी भी शेप में इसको बंद कर सक, ये कवर कर सकते हैं। तो इस तरह से थोड़ा अच्छा लगेगा, इसलिए इस तरह से निशान लगा करके मैंने फोल्ड कर दिया है इसको ताकि अच्छा लगे। अब देखिए इसको फोल्ड हो चुका है, अब इसको अंदर रख देंगे। और करी पत्ता को कभी भी रखें या कोई भी चीज़ तो किसी ठूस ठूस के नहीं रखें, बिल्कुल स्पेस थोड़ा सा रहने दें। अब इसको भी बंद करके फ्रिज में रखेंगे। टिप नंबर सिक्स, अब देखिए मैंने धनिया पत्ता लिया है। धनिया पत्ता भी अक्सर सूख जाता है और काले पड़ जाते हैं, तो इसको कैसे प्रिजर्व करके रखेंगे। अब इसको धो करके मैंने पंखा के हवा में सुखा दिया। अब इसको, इसको इतना थोड़ा बीच से कट कर लेंगे ताकि जो उसका स्टेम है अलग हो जाए। आप उसको भी रख सकते हैं।
क्योंकि इसका भी जो स्टेम है इसको फेंकिए नहीं, इसको भी आप चटनी में काट, जड़ जड़ को कट कर लीजिए और इसको चटनी पीस लीजिए, बहुत ही अच्छा होता है। और या सब्जी में भी डाल सकते हैं, इसका खुशबू भी और टेस्ट भी बहुत अच्छा इसका रहता है। इसको भी हाफ हाफ कर देंगे और इसको एक डब्बा लेंगे और इसमें टिश्यू पेपर लगा देंगे। आप टिश्यू पेपर नहीं है तो पेपर भी, न्यूज़ पेपर भी लगा सकते हैं, इसके बदले आप कपड़े का भी नैपकिन लगा सकते हैं। अब इसको हाफ कट कर देंगे ताकि रखने में दिक्कत ना हो। अब इसको रख देंगे, इसको भी ठूस ठूस के नहीं रखेंगे। अब इसके ऊपर टिश्यू पेपर रख देंगे। जब बंद करेंगे तो उसके ऊपर ढक्कन के ऊपर देखिएगा कि पानी का, पानी रहते हैं, कुछ बूंद रहते हैं, तो उससे पानी अगर टिश्यू पेपर नहीं रखेंगे तो ख़राब हो जाएंगे उसके ऊपर गिर के। देखिए मैंने पंद्रह दिन पहले धनिया पत्ता रखा था, उसको देखिए इसके ऊपर पानी है लेकिन इसका कवर हटा के देखती हूँ मैं, देखिए बिल्कुल ख़राब नहीं है। कुछ कुछ पत्ते थोड़े से ख़राब हो गए। अब बिल्कुल मैं इसको बार बार निकाल करके यूज भी कर रही हूँ सब्जी वगैरह में। कुछ पत्ते पीले थोड़े से पड़े हैं लेकिन ख़राब नहीं हुए। तो अगर ख़राब पीले पड़ गए हो या ख़राब हो गए, काले पड़ गए हो तो उसको आप निकाल करके रख दी, फेंक दीजिए ताकि आपका जो धनिया पत्ता है बिल्कुल फ्रेश रहे। और उसका जो ढक्कन है उसको पोंछ दीजिए और दूसरा टिश्यू पेपर उसके ऊपर रख करके अब इसको कवर कर दीजिए, तो बिल्कुल आपका जो धनिया पत्ता है बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। टिप नंबर सेवन, देखिए कुछ कभी-कभी क्या कर होता है कि बाहर अक्सर हम लोग बिस्किट को बाहर रख देते हैं और वो जो बिस्किट है वो सॉफ्ट पड़ जाते हैं, बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं और खाने में बिल्कुल टेस्ट नहीं आता है। तो उसको क्या करें, आप देख सकते हैं ये भी बिस्किट बिल्कुल सॉफ्ट है और ये देखिए ये भी है जो बिस्किट खुला हुआ रह गया, बच्चे भी अक्सर खुला छोड़ देते हैं बाहर, देखिए कि बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। अब इसको खाएंगे तो आप खाने में टेस्ट नहीं आएगा। तो इसको क्या किया जाए, तो इसको आप क्या करें कि इसको या तो खुला रख दें फ्रिज में या तो इसको पैक करके रबर से कहीं कैसे भी रख दीजिए। अगर फ्रिज में रख देंगे तो बिल्कुल जैसे पहले कुरकुरा था यानी क्रिस्पी था बिस्किट, बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही हो जाएगा और जब खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी रहेगा। टिप नंबर एट, जो तांबे का बर्तन होता है या जग हो या कोई भी बर्तन होता है तांबा का, वो पानी रखते रखते कुछ दिन में गंदा हो जाता है और ये भीम से नहीं साफ़ होता है। तो इसको कैसे साफ़ करेंगे, तो इस तरह से मैंने ले लिया है गेहूं का आटा और इसमें डाल देंगे सिरका, जो कि सिंथेटिक सिरका सिरका मैंने डाला है, और इसको मिक्स कर लेंगे। आप या तो इस तरह से साफ़ कर लें या तो आप सिरका और नमक से भी साफ़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिक्स करके इसको घोल लेंगे। इस ऐसा घोल बनाएंगे जो कि उस पर आप लगा सकें तो लग सके। देखिए घोल हो चुका है, अब इसको इसके ऊपर लगा देंगे पूरा।
यानी इसको कवर कर देना है पूरा इस घोल से, आटा और सिरका का कवर घोल से। अब देखिए ये कवर हो चुका है, अब इसको पंद्रह मिनट या दस से पंद्रह मिनट तक इसको छोड़ देंगे। अब देखिए जग को मैंने दूसरे तरीके से इसको साफ़ करने के लिए रखा है, तो इसमें रख दिया है नमक, जो कि नॉर्मल नमक जो खाना में यूज करते हैं, और उसको और आधा नींबू ले लेंगे और उसको नींबू में नमक लगा लग के इसको साफ़ करेंगे। आप देख सकते हो साफ, थोड़ा सा साफ़ किया मैंने और उसको देखिए कितना अच्छा से साफ़ होने लगा है। देखिए कितना अच्छा ये साफ़ हो गया। आप देख सकते हो कि कुछ ही देर में पता चलने लगा कि देखिए बिल्कुल क्लीन लग रहा है। देखिए देखिए फ़र्क पता चल रहा है आपको। देखिए उधर गंदा है, इधर थोड़ा सा रगड़ा है मैंने, उस बिल्कुल साफ़ लग रहा है। तो इस तरह से पूरे जग को नमक और नींबू जूस से, यानी नींबू लगा करके इसको रगड़ लेंगे, पूरे को साफ़ कर लेंगे इसी तरह से। इसमें कोई भीम या कुछ भी नहीं लगाना है साबुन, इसको नींबू और नमक से साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद उसके अंदर भी साफ़ कर लेंगे और उसके बाहर भी साफ़ कर लेंगे। तो साफ़ करने के बाद मैं दिखाती हूँ कि कैसा साफ़ हो करके करके हुआ है। देखिए इसको तो मैं थोड़ा सा ब्रश से रगड़ी हूँ, उसके बाद देखिए अंदर में अभी मैं साफ़ नहीं की हूँ तो देखिए काला है और बाहर देखिए कितना बिल्कुल चमक रहा है, बिल्कुल नया जैसा। अब ये देखिए ये नींबू से और नमक के साथ रगड़ा हुआ है, इसको ब्रश से मैंने नहीं रगड़ा है। देखिए कितना नया एकदम बिल्कुल क्लीन लग रहा है बिल्कुल। एक सिरके के साथ मैं बताई हूँ, गेहूं के आटे के साथ, और एक नींबू और नमक के साथ। टिप नंबर नाइन, अब देखिए क्या कभी-कभी क्या होता है, सूरन जब लाते हो और छीलने छील लेते हैं और सरसों का तेल तो उसके पहले लगाते हैं, लेकिन तब भी क्या होता है कि हाथ में खुजली होना होता ही रहता है। कितना भी साबुन से धो लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, आपका जो हाथ है खुजली करता ही रहता है। तो क्या करेंगे, हाथ में सरसों का तेल लगाएंगे और इस तरह से गैस के ऊपर हाथ को कुछ सेकंड के लिए इसको सेक लेंगे। देखेंगे कुछ सेकंड ही सेकने के बाद आपका जो खुजली हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा। टिप नंबर टेन जो है कि आप पिछला वीडियो मेरा बना देखिए और बनाइए, और अगर आपको मेरी ये tips & tricks का वीडियो है जो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप सब्सक्राइब किए हुए नहीं हो तब सब्सक्राइब कीजिए, और बगल में बेल बटन होगा उसको हिट करना नहीं भूलिए, और अपने फ्रेंड और फैमिली को शेयर करना नहीं भूलिए।